बच्चों, आप सभी का स्वागत है आज के कार्यपत्रक बयासी में। और आज ये आपकी कक्षा के लिए मैं आखिरी वीडियो डाल रही हूँ बिकॉज़ आपकी कक्षाएँ शुरू हो चुकी हैं। आपके गणित के सभी अध्यापक आप लोगों की कक्षाएँ ले रहे हैं। आप विद्यालय अवश्य जाइए। आपकी बोर्ड की परीक्षाओं की तैयारी आपकी टीचर्स करा रहे हैं। छोटे छोटे टेस्ट ले रहे हैं, पीरियोडिक बोर्ड्स ले रहे हैं, इस तरीके एग्ज़ाम ले रहे हैं ताकि आपकी तैयारियाँ ठीक प्रकार से हो सकें। तो मुझे नहीं लगता कि अब आपको इन वीडियो की आवश्यकता है। तो आज का ये वीडियो हमारा लास्ट वीडियो रहेगा क्लास टेंथ में। छोटे क्लासेस के वीडियोस मैं डालती रहूँगी क्योंकि उनकी कक्षाएँ अभी शुरू नहीं हो रही। तो आइए, बहुत बड़ी वर्कशीट है आज, इसे जल्दी से इसको करने का प्रयास करते हैं। पहला प्रश्न है, के के किस मान के लिए दिए गए रैखिक समीकरण युग्म की रेखाएँ संपाती होंगी? संपाती तब होती हैं जब ए वन बटा ए टू बराबर होता है बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू। अब यहाँ पे ए वन बटा ए टू क्या होगा, यानी दो बटा के, तो दो बटा के ए वन हो गया। बी वन हुआ पाँच बटा पंद्रह, जो वाई के साथ गुना होता है वो बी होता है, और सी हुआ तुम्हारा के बटा अट्ठारह। तो अब हम इसको हल करेंगे। पहले दो हम लेते हैं इस तरीके से, तो ये हमारा के का क्या रहेगा, पंद्रह गुना दो बटा पाँच, तो पाँच दिया पंद्रह हो गया, के बराबर छः। तो के बराबर छः होगा के का वह मान जिसके लिए ये रेखाएं दोनों संपाती रहेंगी। ठीक है, तो आपको संपाति का नियम याद होना चाहिए। दूसरा प्रश्न है, इन दोनों को हल कीजिए और m का मान ज्ञात कीजिए जिसमें y m x plus तीन के बराबर है। तो इन दोनों रेखाओं को करने के लिए हम इन दोनों को जोड़ते हैं। अगर हम इन दोनों को जोड़ते हैं तो या हम घटा देते हैं, घटाने में दो एक्स घट जाएगा। अच्छा, मैं इसको लिख के दिखाती हूँ। जैसे आपके पास एक ये समीकरण है, दूसरा समीकरण इस प्रकार का है। अब हम अगर इसे घटाएं तो घटाने में क्या रहेगा, ये निशान बदल जाएंगे। ठीक है, ये कट गया और ये तुम्हारे पास आ जाएगा सात वाई बराबर ये जुड़ जाएगा। अब ये प्लस ग्यारह प्लस चौबीस होके पैंतीस रहेगा, तो वाई का मान आ जाएगा पैंतीस बटा सात करके पाँच आ जाएगा। तो वाई का मान आ गया पाँच। अब वाई के मान को आप इसमें से किसी एक समीकरण में डाल दीजिए। जैसे हम डाल देते हैं two x plus three y, y की जगह हम पाँच ले लेते हैं ग्यारह इस वाले में, तो ये तुम्हारा दो एक्स प्लस पंद्रह इक्वल टू ग्यारह, पंद्रह इधर जाएगा तो ये तुम्हारा हो जाएगा दो एक्स इक्वल टू माइनस चार और एक्स इक्वल टू माइनस दो। तो एक्स का वैल्यू आ गया माइनस दो। तो तुमने एक्स और वाई इन दोनों रेखाओं को हल कर दिया, उन दोनों को हल कर लिया। अब इसमें इसको पुट कर दो, इससे m का मान निकल आएगा। जैसे ये है तुम्हारे पास, तो y की जगह लिखा पाँच एम, एक्स की जगह लिखा माइनस दो जमा तीन, तो ये तीन इस तरफ आ जाएगा, पाँच माइनस तीन हो जाएगा और इधर तुम्हारे रह जाएगा माइनस टू एम। अब इसको हल करो तो ये तुम्हारे पास आएगा दो, पाँच माइनस तीन हुआ दो equal to minus two m और एम की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। ये आंसर आ गया। ठीक है, तीसरा प्रश्न है कि यदि आपके इस त्रिभुज में अगर इस तरह से समीकरण दिया तो तीनों कोनों का मान ज्ञात करें। अब यहाँ पर जो ये जो हमें समीकरण दे रखा है इसको हल करते हैं तो ये तुम्हारे पास आएगा दो ए जमा दो बी। अगर हम इस ब्रैकेट को खोल दें, इस वाले ब्रैकेट को अगर आप खोलेंगे तो two A plus two B आएगा। अब इस टू बी को इधर ले जाओ तो वो उसका निशान बदल जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा। इधर आ जाएगा टू ए, तो ये तुम्हारा इसमें से घट के आ गया B is equal to two A, यानी एंगल बी का मान टू ए निकल आया। ठीक है, तो ये देखो दूसरा प्रश्न ये मैंने यहाँ पे कर रखा है जो हमने निकाला था, एंगल बी का मान निकला है टू ए। अब तुम्हारा ए बी सी होता है एक सौ अस्सी, तो एंगल ए ए है, बी की जगह टू ए। अब सी को क्या है, सी तुम्हें तीन बी के बराबर दिया है, तो बी का मान यहाँ डाल दीजिए टू ए, तो तीन दूनी छः हो के छः एंगल ए आ गया। इन सब की वैल्यू पुट कर दो, अब यहाँ जोड़ो तो छः दो आठ और एक नौ, एंगल ए एक सौ अस्सी, एंगल ए बीस आ गया, तो बी है डबल एंगल ए का, इसमें पुट कर दो तो चालीस, सी के लिए छः टाइम्स एंगल ए का छः गुना, तो छः गुना करके एक सौ बीस आ गया। तीन प्रश्न हो गए। चौथा है के के किस मान के लिए इनका कोई हल नहीं, तो कोई हल नहीं तब होगा जब हम बोलेंगे कि हमारे पास ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू, सी वन बटा सी टू के बराबर नहीं है, तब हम कहते हैं कोई हल नहीं है, यानी कि समानांतर रेखाओं के लिए। तो के बटा बारह, तीन बटा के नॉट बराबर एक, ए, बराबर नहीं है एक बटा दो के। इन दोनों को हल करो, इन दोनों को लिया तो ये इससे क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ तो के स्क्वायर इक्वल टू छत्तीस, यानी के प्लस माइनस छः वर्गमूल लेने पर। इन आखिरी वाले दोनों को लेने पर यहाँ पे के छः के बराबर नहीं है, तो यहाँ पे दो वैल्यूज़ आ रही थी के के, प्लस छः माइनस छः, प्लस छः को हम हटा देंगे, माइनस छः आंसर हो जाएगा। प्रश्न पाँच है, ये दो रैखिक समीकरण दिए, इनके अनगिनत हल हों तो इसका मान निकालिए। तो अनगिनत हल होने के लिए क्या करना है हमें, अनगिनत हल करने के लिए हमारे पास दोनों रेखाओं को संपाती होना होता है, तब अनगिनत हल होते हैं। यानी ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू होता है। तो अब यहाँ पे ए वन क्या है, तीन के प्लस एक्स, तीन के प्लस वन, ये ए वन हुआ, और ए टू हुआ दो, बी वन क्या है तीन, तो तीन बटा माइनस तीन, सी वन क्या है माइनस पाँच, ये सी वन है और ये सी टू है। तो ये हमने सारी वैल्यूज़ डाल दी। अब हम इसको हल करेंगे तो हम पहले वाले दो ले लेते, इन दोनों को ले लेते और इसको हम हल करते हैं। तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तुम्हारा तीन के प्लस वन, वहाँ जाके हो जाएगा ये इसके साथ गुना होके हो गया दो गुना तीन हो गया छः, छः बटा माइनस तीन, ये कट गया तुम्हारा, और ये तुम्हारा माइनस दो आ जाएगा क्योंकि ये माइनस थ्री है। तो three K plus one equal to minus two आ गया। इसको इधर ले जाओ तो ये हो जाएगा तीन K equal to minus three, क्योंकि ये प्लस वन इधर जाके माइनस वन हो जाएगा और के की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन।
ठीक है, क्लियर हुआ ना ये स्टेप क्या है। ये प्लस वन इधर जाके माइनस टू, या मैं इसको यहाँ लिख देती हूँ फास्ट, ये देखो ये तुम्हारा रहेगा तीन k equal to minus two minus one, तो three k equal to minus three और के इक्वल टू माइनस वन, ये वैल्यू आ गई। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इसको हल करना है, इस समीकरण को हमें हल करना है। यहाँ पे सिक्स में इसको हल करना है, वाई में इसको हल करना है, तो छठा सातवां दोनों हल करने के हम इसे करते हैं। ये आपको समीकरण दिए, इसको तीन से गुना कीजिए, इसको दो से गुना कीजिए, किस लिए कि ये छः एक्स छः एक्स हो जाएगा, ठीक है। फिर अब हम इनको घटा देंगे तो ये कट जाएंगी, ये तीन से गुना होने पे दो तिया छः, तीन एकम तीन और तीन तिया नौ, ये इसको दो से गुना किया तो दो तिया छः, दो पंजे दस और एक दूनी दो, फिर इसको घटा दिया, ये दोनों घट के अब माइनस तीन प्लस दस, प्लस माइनस माइनस करो, निशान इसका रहेगा सात वाई, नौ और दो, अब नौ के साथ ये दो का माइनस रहेगा, नौ में से दो के सात, तो प्लस प्लस सेवन आएगा क्योंकि नाइन बड़ा है। अब इस समीकरण को हल करो, उधर जाके माइनस हो जाएगा, माइनस सात बटा सात, वाई की वैल्यू होगी माइनस एक। अब हम इस माइनस एक की वैल्यू को किसी एक समीकरण में, जैसे ये समीकरण लेते हैं, इसमें वैल्यू डाल देते हैं इसकी, तो माइनस माइनस एक हो जाता है प्लस एक। अब ये दोनों जुड़ के हो गया चार, चार को उधर ले जाओगे माइनस चार, तो एक्स का मान आ गया माइनस दो, एक्स और वाई का मान आ गया, ये पूरा सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन है, ये थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, इसको तुम देखोगे, तुम देख रहे हो बहुत बड़े बड़े नंबर हैं, तो नंबर्स को ढूंढने में बहुत टाइम लगता है, लेकिन यहाँ पे एक ट्रिक है, तुम देखो एक सौ बावन यहाँ है, एक सौ बावन इधर है, ये एक्स में ये वाई में, तीन सौ अठहत्तर वाई में है, ये एक्स में, तो एक जैसे नंबर जब ऐसे डले हो, एक एक्स पे एक वाई पे, तो ज़्यादातर वो समीकरण हमारे हल होते हैं। इन दोनों को जोड़ो, ये ट्रिक है, ऐसे ही करना है, पहला समीकरण दूसरे समीकरण को जोड़ा जाए, तो जोड़ने पे ये हो जाएगा दो सौ छब्बीस, ये हो जाएगा दो सौ छब्बीस और ये तुम्हारा आ जाएगा छः सौ अठहत्तर। या माइनस माइनस जुड़ गया, या प्लस माइनस है तो माइनस होगा, निशान इसका क्योंकि ये बड़ा है, ये भी प्लस माइनस माइनस होगा, इसका निशान आएगा ये बड़ा, तो दोनों पे माइनस निशान है। अब देख रहे हो दो सौ छब्बीस, दो सौ छब्बीस, छः सौ अठहत्तर आ गया। इस पूरी इक्वेशन को दो सौ छब्बीस से भाग कर दो, तो ये तुम्हारे पास x जमा वाई और माइनस से भी भाग कर दिया, माइनस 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 सारा कट गया, तो x जमा वाई इक्वल टू तीन आ गया। अब इन दोनों समीकरणों को घटाओ, एक जमा दो किया था ना, अब दो में से एक घटाओ, इस समीकरण में से ये समीकरण घटाएं तो ये 530 आ जाएगा, यहाँ 530 वाई माइनस पाँच सौ तीस, तो तुम इसको प्लस पहले लिख दिया वाई वाला, ये माइनस का और ये इस तरह। अब इसको 530 से भाग कर दिया, सब जगह 530 आ रहा है देखो ये, तो y minus x equal to one. आप देख रहे हो कितना ईजी बन गया अब ये, x plus y equal to तीन, y minus x equal to one, जिसको आप आराम से इक्वेशन तीन और इक्वेशन चार को आराम से सॉल्व कर सकते हो। अगर हम इन दोनों को जोड़ें, इक्वेशन तीन और इक्वेशन चार को, तो x और x जुड़ जाएगा, ये खट ज़ीरो हो जाएगा x और x, ठीक है, y और y जुड़ेगा, two y equal to four आएगा। अगर इक्वेशन तीन और इक्वेशन चार को जोड़ते हैं तो इस पर प्लस का निशान है, इसका माइनस का निशान है, x कटेगा, two y equal to four और y equal to two value आ जाएगी।
ये देखो y इक्वल टू टू तो इसको किसी एक समीकरण में डाल देंगे, जैसे इक्वेशन नंबर वन में तीन में डाल देते हैं x plus y equal to तीन तो यहाँ पर y की वैल्यू टू डाली तो x का मान तुम्हारा एक आ जाएगा। तो ये दोनों सॉल्व हो गए x और y। तो छठा सात हो गया। आठवां समीकरण है, यहाँ पे इसको हल करना है, ये बटा वाई में four x plus six upon y, eight upon y. तो यहाँ पे वन अपॉन वाई को हम कुछ मान लें तो इक्वेशन आराम से हल हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर नाइन में ten upon x plus y sum two upon x minus y. तो x plus one upon x plus y और वन माइनस एक्स वाई को कुछ मान लें तो आराम से हल होगा। इसी तरह रूट एक्स और रूट वाई है, इसको कुछ मान लें तो ये आराम से हल होगा। तो इनको हम जल्दी से इनको भी प्रश्नों को करते हैं। आठवां देखो, ये तो ठीक दिख रहा है, अपॉन वाई में जो है ना बटा वाई में, इसको तुमने वी मान लिया तो ये तुम्हारा बन गया छः वी, और इसको वी मानने से ये बन गया माइनस आठ वी. तो पूरा वही समीकरण है, बस ये अपॉन वाई वाले नंबर को हमने सिक्स वी, ये आठ बटा वाई को हमने एट वी कर दिया। अब इस समीकरण को हल करो, जैसे तुम विलोपन विधि से पहले करते आए हो, इस पूरे समीकरण को तीन से गुना किया, इस पूरे समीकरण को दो से किया, तो ये तुम्हारा चार तिया बारह, छः तिया अट्ठारह, पंद्रह तिया पैंतालीस, ये छः दूनी बारह, आठ दूनी सोलह, चौदह दूनी अट्ठाईस। फिर अब इसको घटा दिया तो ये कट गया, ये दोनों तुम्हारे जुड़ जाएंगे चौंतीस वी सत्रह, तो वी का मान आ जाएगा सत्रह बटा चौंतीस, एक बटा दो। तो वी तुम्हारा किस है, वन अपॉन वाई के बराबर है, तो वाई का मान आ गया दो। अब वाई के मान को किसी एक समीकरण में रख दीजिए और ये फिर इसको हल कर दीजिए। जैसे ये समीकरण हमने लिया twelve x plus eighteen v, v का मान आया था एक बटा दो, ये जो तुम्हारा वी का मान आया था एक बटा दो, इसको हमने इसमें रख दिया, तो ये तुम्हारा दो नीम अठारह कटा, नौ को उधर ले गए, पैंतालीस माइनस नौ छत्तीस, तो बारह एक्स इक्वल टू छत्तीस, एक्स का मान आ गया तीन। ये समीकरण आपका हल हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन हमें इस तरीके का दिया है, तो ये x plus y, x plus y, x minus y, x minus y. जब ऐसे प्रश्न हो तो एक बटा एक्स प्लस वाई को यू मान लो और एक बटा एक्स माइनस वाई को वी मान लो, ठीक है। तो अब ये इक्वेशन बन जाएगी टेन you, ये टू वी इक्वल टू चार, और ये समीकरण बन जाएगा पंद्रह you minus पाँच वी इक्वल टू माइनस दो। अब ये तुमको हल करना आता है, तो अब देख रहे हो हम इसको इक्वेशन वन को हमने पाँच से गुना कर दिया तो ये पचास, ये दस और ये बीस बन गया, ठीक है। और दूसरे समीकरण को हमने दो से गुना कर दिया तो पंद्रह दूनी तीस, पाँच दूनी दस और दो दूनी चार, ये बन गए। अब इन दोनों को हमने जोड़ा तो जोड़ने पे अस्सी बन गया, ये कट जाएगा और ये सोलह रहेगा, तो अस्सी you equal to सोलह, you equal to सोलह बटा अस्सी, एक बटा पाँच आ गया, ठीक है। अब इसको हम क्या करते, एक बटा पाँच तुम्हारा one upon x plus y है, ये कर दिया। एक ये समीकरण इसको मार्क करके रख लिया क्योंकि अब हमने यू का मान निकाला है, अभी वी का भी निकालेंगे और एक्स और वाई का निकालना है, हमारा प्रश्न तो एक्स और वाई के लिए। तो अब हम इक्वेशन वन को तीन से गुना करते, इक्वेशन दो को दो से गुना करते। ये जो थी तुम्हारी इक्वेशन वन, इसको तीन से, इसको दो से गुना करते तो तुम्हारे ये समीकरण ऐसे बन जाएंगे। अब इसको घटाएंगे तो ये कट जाएगा, अब यू यहाँ पे ख़त्म होगा और वी जुड़ के सोलह वी आ गया।
इक्वल टू सोलह, तो वी का मान आ गया एक, वी एक आ गया तो यानी one upon x minus y one आया। तो देखो यू भी निकल गया, वी भी निकल गया, अब ये तुम्हारा एक्स और वाई के टर्म्स में आ गया। तो इसको हल करो, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, एक और पाँच गुना करके पाँच और ये ऊपर चला गया, तो तुम्हारे पास आ गया पाँच equal to x plus y. इससे तुम्हारा आ गया एक, इसको भी क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो one equal to x minus y. अब इन दोनों को जोड़ोगे तो वाई ख़त्म हो जाता है, दो एक्स इक्वल टू छः आता है, यानी एक्स का मान तीन। इनको घटाओगे तो तुम्हारा या जो एक्स का मान जो निकल गया इसको यहाँ पे पुट कर दो, पहले वाले समीकरण में डाल दो, तो पाँच इक्वल टू तीन प्लस वाई और वाई इक्वल टू दो, तो ये तुम्हारा सॉल्व हो गया। इसी तरह नौ का दूसरा प्रश्न है, two upon root x three upon root y, ये भी upon root x upon root y. तो ऐसे प्रश्न को आसान बनाने के लिए वन अपॉन रूट एक्स को यू माना, वन अपॉन रूट वाई को वी माना। तो अब इसकी जगह दो बटा रूट एक्स की बजाय भी टू यू हो जाएगा, ये थ्री वी, ये दो। इसी तरह चार you minus now nine v equal to minus one. पहले समीकरण को दो से गुना किया तो ये तुम्हारा बन गया चार यू छः वी और चार, ये लिख दिया। दूसरे समीकरण में इसको घटा दिया तो ये ज़ीरो हो जाएगा और ये तुम्हारे माइनस माइनस के दोनों निशानी जुड़ जाएंगे और ये तुम्हारा माइनस पाँच होगा। तो हमें नंबर को इस तरह चूज़ करना होता है, किसी एक को ख़त्म करते हैं, किसी एक को बनाते हैं। तो यहाँ पर जैसे यू ख़त्म हो गया घटाने में, ठीक है ना, तो ये अब तुम्हारा v का मान निकल गया माइनस पाँच बटा माइनस पंद्रह, माइनस माइनस कट गया, एक बटा तीन आ गया, तो v आ गया एक बटा तीन, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, v किसके बराबर था, वन अपॉन रूट वाई के बराबर, तो वन अपॉन रूट वाई एक बटा तीन आ गया। इन दोनों का व्युत्क्रम ले लिया तो रूट वाई इक्वल टू तीन, यानी अब इसका वाई का वैल्यू क्या होगा, इसका वर्ग ले लिया जाए तो वाई इसका स्क्वायर रूट हटाइए, हम कहें दोनों साइड का वर्गीकरण करें, दोनों तरफ का वर्गीकरण अगर हम करते हैं तो ये वाई बन जाता है तीन का वर्ग नौ। तो इन प्रश्नों को ऐसे हल किया जाता है, ठीक है। अब आपके पास इसकी अच्छी प्रैक्टिस होनी चाहिए। इसी तरीके से जब इस प्रश्न को, इसको, इस समीकरण को तीन से गुना किया और उसमें जोड़ दिया तो छः you plus now we equal to छः हुआ। पुराना वाला जो समीकरण था तुम्हारा चार v minus nine v equal to minus one, इसके साथ में हमने इसको जोड़ दिया। तो अभी जुड़ने पे वी खत्म हो गया और ये दोनों जुड़ के आ गए दस, ये दोनों जुड़ के आ गए पाँच, तो यू का मान आ गया पाँच बटा दस एक बटा दो, यानी वन बाई रूट एक्स हो गया एक बटा दो। तो ये रूट एक्स इन दोनों का व्युत्क्रम करो, रूट एक्स इक्वल टू दो, दोनों तरफ का वर्गीकरण करें, स्क्वायर कर दें, तो ये स्क्वायर करने पर ये बन जाएगा एक्स, इसका वर्ग करेंगे दो का वर्ग चार, तो एक्स और वाई जो ये आ गए ये हमारे उत्तर है, वाई का मान नौ और एक्स का मान चार। तो नौवां प्रश्न हो गया। प्रश्न नंबर दस है हमारा, इसमें हमें ये बोला गया है कि हमारे को एक दो समीकरण दिए हैं, इन दोनों समीकरणों को हमें हल करना है, इसका ग्राफ खींचना है, इस समीकरण इस समीकरण का ग्राफ खींचना है और जब एक्स अक्ष और वाई अक्ष से बने त्रिभुज के जो शीर्ष हैं इनके निर्देशांक बनाने, जो त्रिभुज बनेगा उसके निर्देशांक बताने और फिर इसको छायांकित भी करना है जो त्रिभुज आपका बन जाए।
तो हम इनको पहले हल करेंगे। ये समीकरण है हमारा ये वाला, तो हम इसको y को बाहर ले जाते हैं तो ये बन जाएगा x plus y equal to one. तो अब x को अगर हम ज़ीरो वैल्यू देते हैं तो y की वैल्यू आ जाती है वन, x को हम एक वैल्यू देते हैं तो y आ जाता है दो, x को माइनस एक लिखते हैं तो y आ जाता है ज़ीरो। इसी तरह ये समीकरण है, इसको हल करते हैं, x को हम ज़ीरो कर देते हैं तो y का मान आता है छः, x को हम चार करते हैं y का मान आता है ज़ीरो, x की जगह दो लिखे y की जगह तीन लिखे तो ये समीकरण बारह के लिए हल होता है। तो ये दो हमने हल निकाले। फिर हम इनको ग्राफ में प्लॉट कर दें। ये जो समीकरण है इसके लिए नीली लाइन है ये वाली ज़ीरो छः, ये देख रहे हो ज़ीरो छः मतलब x की वैल्यू ज़ीरो y की वैल्यू छः, तो ये y की वैल्यू छः हुई, x की वैल्यू ज़ीरो है। फिर x की वैल्यू चार और y की वैल्यू ज़ीरो, ये हो गया x चार है या y ज़ीरो है। फिर x दो और y तीन, ये x दो है और ये y तीन है, ये a वाला पॉइंट ये बन गया। तो नीली रेखा जो है ये इस समीकरण के लिए। इसी तरह ये देखिए ज़ीरो और एक, x है ज़ीरो और y है एक, ये वाला पॉइंट हुआ। उसके बाद x है एक y है दो, x है एक y है दो, यानी ये वाला पॉइंट हुआ। उसके बाद माइनस एक और ज़ीरो, x minus एक, तो ये जो हरे रंग की रेखा है ये इस समीकरण के लिए। तो इस प्रकार से त्रिभुज बन गया। इस त्रिभुज के एक तो ये निर्देशांक हो गया, ये पॉइंट, एक ये पॉइंट, एक ये पॉइंट। ए बी सी के निर्देशांक ए को कैसे रीड करेंगे, इसको रीड करेंगे दो तीन की तरह, ये निर्देशांक है। बी के निर्देशांक को ये माइनस एक और ज़ीरो, और ये हुआ चार और ज़ीरो। निर्देशांक में हमेशा एक्स अक्ष पहले लिखा जाता है, ये एक्स है ना, दो और वाई, वाई पीछे लिखा जाता है, एक्स के लिए, वाई के लिए, एक्स के लिए, वाई के लिए, ठीक है। और ये जो त्रिभुज बन गया, अब इसमें आपको रंग करना है तो छायांकित कीजिए, ठीक है। तो जब आप ये प्रश्न इस तरह पेपर में आते हैं तो आपको ये हल करने के मार्क्स मिलते हैं, फिर ये बना दिया उसके अंक होते हैं, फिर निर्देशांक लिखोगे उसके अंक होते हैं, फिर ये रंग करोगे उसके भी अंक होते हैं। जैसे पूरा सॉल्व कर दिया, इसको कलर नहीं किया तो फिर उसमें आपको नंबर नहीं मिलते। छायांकित करने को बोलिए, इसे छायांकित भी कर देना, शेड कर देना, ठीक है। अगला प्रश्न करते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह, एक मोटर बोट धारा के प्रतिकूल तीस किलोमीटर और धारा के अनुकूल अट्ठाईस किलोमीटर जाने में सात घंटे का समय लेती है और धारा के प्रतिकूल इक्कीस किलोमीटर जाकर पाँच घंटे में वापस आती है। तो पाँच घंटे में इक्कीस किलोमीटर चढ़ी और इक्कीस किलोमीटर ही वापस आई। तो शांत जल में जल मोटर की आ, मोटर की चाल, बोट की चाल और धारा की चाल निकालें, ठीक है। और इसी तरह प्रश्न है आठ महिला और बारह पुरुष, चलो इसको बाद में करते, पहले ग्यारहवा प्रश्न हम देखते हैं। ये है हमारी नाव की गति रुके हुए जल में या शांत जल में हम एक्स किलोमीटर प्रति घंटा मान लेते हैं और धारा की गति हम बराबर मान लेते हैं वाई किलोमीटर प्रति घंटा, यानी speed of boat still water में रुके हुए पानी में एक्स किलोमीटर पर आवर और स्पीड ऑफ स्ट्रीम यानी धारा की हम वाई किलोमीटर पर आवर मान लेते हैं। तो जैसे पानी इस तरफ में जा रहा है, नाव भी उधर जा रही है, तो पानी उसको मदद करता है, तो वहाँ पे स्पीड दोनों की जुड़ जाती है। और बोट इस तरफ जा रही है, नाव इस तरफ जा रही है, पानी इस तरफ जा रहा है, तो वो उसको रोकता है पानी, तो वहाँ पे दोनों घटते हैं, एक्स माइनस वाई हो जाते हैं। तो धारा के प्रतिकूल चलता है तो एक्स माइनस वाई हो जाता है, स्पीड घटती है, और धारा के अनुकूल जा रहे हैं तो पानी दोनों जुड़ जाते हैं, धारा और नाव की गति दोनों जुड़ के बढ़ जाती है। तो हमें ये बोला कि ऊपर जाने में तीस किलोमीटर, नीचे आने में डी फॉर डाउन नीचे आने में सात घंटे का समय। इसी तरह ऊपर जाने में और रिटर्न होने में, वापस आने में, यानी इक्कीस ही वापस आने में पाँच घंटे का समय। तो अब आप ये देखो कि तुमने ये फॉर्मूला साइंस में पढ़ा है कि गति जो होती है स्पीड, वो डिस्टेंस अपॉन टाइम होती है, यानी कि जितनी दूरी है बटा समय। तो समय निकालना हो तो दूरी बटा हमें गति करना पड़ता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो जब हम टाइम के ये ये इधर टाइम दिया है तो इधर हम इसको भी टाइम के हिसाब से बदल देते हैं, यानी तीस बटा इसकी स्पीड कर देते हैं। तीस किलोमीटर तो उसका डिस्टेंस हो गया बटा स्पीड। तो अपर ऊपर जाने के लिए स्पीड एक्स माइनस वाई में है, ठीक है, ऊपर जाने के लिए एक्स माइनस वाई क्योंकि प्रतिकूल है, और नीचे जाने में डाउन स्ट्रीम में वो प्रतिकूल अनुकूल है, तो अट्ठाईस बटा एक्स प्लस वाई हो गया, ठीक है। इसको तीस बटा एक्स माइनस वाई लिखा, अट्ठाईस बटा एक्स प्लस वाई, फिर सेवन, और ये हो गया इक्कीस बटा एक्स माइनस वाई, फिर इक्कीस वापस आ रहे हैं, इक्कीस बटा x plus y equal to पाँच। तो ये जो प्रश्न होते हैं ना धारा वाली, हमेशा इसी प्रकार से इसी पैटर्न में करने होते हैं। अब इस प्रश्न को हल करने में one upon x minus y को कुछ मानो, दोनों जगह ये है, और एक्स प्लस वाई को कुछ मानो, तभी आसानी से सॉल्व होंगे, जैसे पिछले प्रश्नों में हमने करा है। इसको हमने यू मान लिया, इसको हमने वी मान लिया, तो तीस यू अट्ठाईस we equal to seven, इक्कीस you plus इक्कीस we equal to पाँच। तो ये समीकरण तीन हुआ, ये समीकरण चार हुआ। तो इक्वेशन तीन को यानी समीकरण तीन को इक्कीस से गुना करो और समीकरण चार को तीस से गुना करो, तो ये इस प्रकार से बन जाएंगी। इसको समीकरण पाँच मान लो, इसको समीकरण छः मान लो। फिर अब हम इसको जोड़ो, हम इसको क्या कर देंगे, घटा देंगे। घटाने में हमारा ये कट जाएगा क्योंकि ये बराबर आ रहा है, और इन दोनों का ये जुड़ घटाने में क्या हुआ बच्चों, ये माइनस हुआ, ये माइनस हुआ और ये माइनस हो गया। तो अब ये तुम्हारे ये घट के बयालीस वी और ये हो गया तुम्हारा तीन, तो तुम्हारे पास आ गया वी का मान आ गया एक बटा चौदह, ठीक है। और यहाँ पर फिर इस वैल्यू को हम चार इक्वेशन में जो चौथा समीकरण है इसमें रख देते हैं, इक्कीस you plus इक्कीस वी की वैल्यू डाल दो एक बटा चौदह इक्वल टू पाँच। अभी इक्कीस बटा चौदह इक्वल टू पाँच, इसको इस तरफ ले जाओ तो ये तुम्हारा, अच्छा यहाँ पर हमने सात के पाड़े से सात तिया इक्कीस, सात दूनी चौदह काट दिया तो तीन बटा दो आ गया। इसको पाँच माइनस तीन बटा दो किया, दस माइनस तीन बटा दो, ये तुम्हारा हो गया सात बटा दो, ठीक है। तो इक्कीस नीचे आ जाएगा, तो ये तुम्हारा सात तिया इक्कीस कटा, यू का मान आ गया एक बटा छः, तो यू तुम्हारा एक बटा छः यानी one upon x minus y एक बटा छः आ गया। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, six equal to x minus y. अब इसी तरह one upon x plus y equal to v होता है, इसको हम हल, हमने हल किया था, वी की वैल्यू ये हमारी निकली थी एक बटा चौदह, तो उसको एक बटा चौदह के यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई चौदह equal to x plus y. अब ये दो समीकरण हल करने, you we निकल गया था, हमको निकालना है एक्स और वाई में, ठीक है। तो जब हम इन दोनों को जोड़ते हैं तो एक्स और एक्स जुड़ जाता है, टू एक्स आ जाता है, और छः और चौदह जुड़ के बीस, एक्स का मान आ गया दस किलोमीटर प्रति घंटा, एक्स जो हमने स्पीड ली थी ना। और जब हम इन दोनों को घटाएंगे या एक का मान एक तो हमारा two y equal to eight आ जाएगा। जब इसको घटाएंगे तो चौदह में से छः गए आठ और एक्स एक्स घट गया और वाई और वाई ऐड होके, क्योंकि माइनस माइनस ये जुड़ गया, two y equal to eight और वाई इक्वल टू चार किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये एक्स तुमने माना था नाव की गति, तो ये दस हो गई, और ये तुमने पानी की गति मानी थी तो चार किलोमीटर हो गई। तो हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि हमने नाव की गति जो है वो एक्स मानी थी और ये पानी की गति मानी थी। पृष्ठ, फिर अगला प्रश्न है हमारा, आठ महिलाएं और बारह पुरुष किसी कार्य को दस दिन में करते हैं, जबकि छः महिलाएं और आठ पुरुष उसी काम को चौदह दिन में पूरा करती हैं। तो एक महिला और एक पुरुष द्वारा अकेले इस कार्य को करने में कितने दिन लगेंगे? अकेली महिला कितने दिन में करेगी, अकेले पुरुष इस काम को कितने दिन में करेगा? मैं इस प्रश्न को इस प्रकार से हल कर रही हूँ। तो हम ये मान लेते हैं कि औरत जो है एक दिन के काम को एक बटा एक्स में करती है। जैसे हम ये बोलते हैं ना कि औरत एक काम एक्स दिन में एक काम कर रही है, औरत के लिए हमने एक्स लिया, एक्स दिन में औरत एक्स दिन में एक काम कर रही है, जैसे एक्स दिन के अंदर वो एक काम कर रही है तो एक दिन में वो कितना काम करती है, एक्स, एक बटा एक्स। इसी तरह आदमी वाई दिन में एक काम कर रहे हैं तो एक दिन में वो कितना काम करेंगे, एक बटा वाई। तो इस तरीके से हम इस प्रश्न को करेंगे। तो आठ औरतें, छः औरतें, बारह, आठ औरतें बारह आदमी मिलके दस दिन में करते हैं, छः औरतें और आठ आदमी मिलके चौदह दिन में करते हैं। तो आठ औरतों का एक दिन का काम है एक बटा एक्स, तो आठ दिन का काम होगा आठ बटा एक्स। एक बटा एक्स एक दिन का काम है तो आठ बटा एक्स, बारह आदमियों का बारह बटा वाई हो जाएगा एक बटा दस। इसी तरह छः बटा एक्स और आठ बटा वाई इक्वल टू एक बटा चौदह। तो अभी समीकरण, ये भी प्रश्न इसी प्रकार से करने होते हैं। तो अब एक बटा एक्स को आप मान लीजिए you we करके कुछ, इसको वी मान लीजिए और फिर इन प्रश्नों को हल कीजिए। इसको यू मान लिया, इसको वी मान लिया, तो ये समीकरण इस प्रकार का हो गया। इसको तीन से गुना किया, इसको चार से गुना किया, ये समीकरण आपका ऐसा बन जाएगा। फिर इसको घटाया गया तो ये आपका कट गया और ये चार we equal to एक बटा सत्तर और वी का मान एक बटा दो सौ अस्सी आ गया। अच्छा, अब यहाँ पर जो ये घटा है, ये घटाने में आपको ध्यान देना है परिमेय संख्याओं की घटा किस प्रकार होती है। ये मैंने यहाँ पे इनका एलसीएम आया सत्तर, सत्तर को दस से भाग किया सात, सात को तीन से गुना किया इक्कीस, सत्तर को चौदह से भाग किया पाँच उत्तर आया, पाँच को चार से किया बीस, एक बटा सत्तर, इस तरह किया है। अब जो यू का मान आया उसको हम इस समीकरण में रख देते हैं वी के मान को, ठीक है। तो इसको हल करते हैं, इसको इधर ले जाते हैं, माइनस हो गया, फिर एलसीएम लेते हैं, यह हल किया एक बटा एक सौ चालीस आया। कैसे, सोलह बटा दो सौ अस्सी आया था और ये आठ और नीचे आ गया, आठ यू तुम्हारा सोलह बटा दो सौ अस्सी आया तो ये आठ और नीचे आ जाएगा यू का मान निकालने में, आठ दूनी सोलह और दो का पहाड़ा एक सौ चालीस आ जाएगा, ये ऐसे कटेगा। तो एक आदमी उस काम को करता है दो सौ अस्सी दिन में, एक औरत का उस काम को करती है एक सौ चालीस दिन में। तो एक औरत एक आदमी के हिसाब से हमने ये काम कर दिया। सो बहुत लंबी वर्कशीट थी, हमने इसको बारह क्वेश्चंस को करा है। इसको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और स्कूल ज़रूर जाइए। आपके विद्यालय खुल गए हैं, अब आप घर पे ना बैठिए।
सोशल डिस्टेंसिंग के साथ विद्यालय में बैठाया जा रहा है। स्कूल ज़रूर जाना है। डीओ की जो वर्कशीट्स आ रही है वो सब मैथ्स टीचर्स आपके समझा देंगी। आपके गणित की अध्यापिका डेली स्कूल में आ रही हैं, वो आपको पढ़ाती रहेंगी। मैं आप छोटी क्लासेस की वर्कशीट्स ही डालूंगी। नाइन टेंथ के लिए आपके स्कूल स्कूल गए तो उसकी वर्कशीट्स आपकी टीचर्स करा देंगे। सिक्स सेवन्थ एट्थ की वर्कशीट जो छोटे बच्चे स्कूल नहीं आ रहे उनके लिए है। अच्छा, एक चीज़ और है बच्चों की, आप अगर इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है आपने तो पुराने वीडियोस कभी भी आप देख सकते हो। इससे आपको ये फ़ायदा रहेगा कि आपको कभी ऐसा लगे ना, पहले तो आपके टीचर्स आपको ये लिंक भेजते थे, तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो पुराने वीडियोस जो हैं वो आप अपनी मर्ज़ी से देख सकते हो। कोई भी टॉपिक को आप रिवाइज़ करना हो, अपने फ्रेंड्स को भी बताओ, अपने छोटे भाई बहनों को बताओ। ये हमेशा सोशल मीडिया में रहेंगे, यूट्यूब पे रहेंगे, कभी भी आप इसको अपनी गणित की पढ़ाई के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है बच्चों, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना कैसा लगा आपको, और आपके आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए गुड लक। हम लोग फिर मिलते हैं बोर्ड एग्ज़ाम्स के लिए। अच्छी तैयारी करना, अच्छे मार्क्स लेकर आना बच्चों। ठीक है बच्चों, नमस्कार। आप सब लोगों को मेरा बहुत बहुत प्यार और शुभ आशीष।